हमिरपुर में नई S.T.M. सिल्पी विक्ता ने पदभार संभालने की बात लंबित पड़े राजस्व के मामलों को निप्ताने की साथ साथ महिलाओं और बच्चों के लिए सिरकारी स्कीमों का लाप मिलना प्राथ मिक्ता बताई है शिल्पी विक्ता ने कहा कि कन्या भून हत्या को रोकने के लिए और चिक नरिक्शन किया जाएंगे तो लिंग अनपात को सुधाने के लिए भी ठोस कदम उठाए जाएंगे S.T.M. सिल्पी वेक्टा ने कहा कि शेहर की सुन्दता को लेकर कदम उठाए जाएंगी और खासकर महिलाओं वो बच्चों के लिए चल रही सरकार स्किमों को लागू करने के लिए प्रात्मिक्ता पर काम होगा उन्होंने कहा कि शेहर से अतिक्रमन की समस्या से निजात दिलाने के लिए आगामी दिनों में काम किया जाएगा गौर्दलवेकी शिल्पी बेक्टा H.A.S. 2012 की बैच की हैं और इससे पहले शिमला सोलन में सेवाएं दे चुकी हैं और अब उनका तबातला हमिलपूर S.D.M. के तौर पर हुआ है में प्रारिटी मेरी रेविनियो को लेकर होगी बेसिकली आइम ए रेविनियो ऑफिसर हमारे रेविनियो केसे जो है वो टाइमली डिस्पोज ओफ हूँ जनता परिशान ना हो रेविनियो फील्ड अजेंसी भी अच्छे से काम करें यह मेरी नंबर वन प्रारिटी रहेगी वुमेन और चिल्डरन के उपर रहेगी क्योंकि I am a lady और मेरे को यह पता है कि जो ladies है वो परिवार का अधार स्थम होती है उनकी सेहत के उपर क्या असर होना चाहिए सरकार की जो policies उनको अच्छे से इंप्लिमेंट किया जाए तीसरा बच्चे क्योंकि they are the future of our nation कोई भी country superpower तभी बन सकती है जब उनके बच्चों के हम ध्यान दे तो government of India की बहुत अच्छी schemes है उनको लागू किया जाएगा और इन दोनों points पे second और third point पे ICDS के साथ मिलके कारे किया जाएगा लोगों की perception change करनी ज़रूरी है सबसे ज़रूरी हमारी मान सिक्ता में बदलाव आना चाहिए इसको लेके हम IEC activities करेंगे साथ में PCPNDT Act को और अच्छे से किस तरह से हमारी user agencies जो है हमारी police की तरफ से जो है इसको implement कर रहे हैं कितना हम जाके यहाँ पे private hospitals हैं वहां पे और चक निरिक्षन भी करेंगे ultimately हमारा जो जिला है भले ही हर चीज में आगरिणी है लेकिन child sex ratio में काफी पीचे है तो इसको सुधारने के लिए सब को इकठे मिलके काम करना इसको अच्छे काम किये हैं उनको continue किया जाएगा और उसी शिदत के साथ हम इसमें कारे करेंगे